वीडियो में आप देख सकते हो कि भाई मेरे पास एक earbuds रिपेयरिंग के लिए आया है और इस earbuds के अंदर प्रॉब्लम क्या है कि जब इसे हम चार्ज लगाते हैं, चलिए एक बार मैं आपको चार्ज लगा के भी दिखा दूं। यहाँ पे देखिए, जब इसे हम चार्ज लगाते हैं तो इसकी जो चार्जिंग एलईडी है वो यहाँ पे बिल्कुल बढ़िया तरीके से ग्लो कर रही है, लेकिन उसके बावजूद भी जो इसके बड्स हैं वो हमारे काम नहीं कर रहे हैं। तो आज की वीडियो के अंदर मैं आपको फुल डिटेल से बताऊंगा कि अगर आपके पास इस टाइप का कोई भी earbuds किसी भी कंपनी का है तो कैसे आप उसे स्टेप बाय स्टेप चेक करके repair कर सकते हो। तो वीडियो को बिल्कुल ध्यान से पूरा देखना, तभी आपको अच्छे से समझ में आएगा। तो देखिए फ्रेंड, हमें क्या करना है, देखिए एक चीज़ आपको इसके अंदर समझनी पड़ेगी कि जो इस टाइप के earbuds होते हैं उसके अंदर दो जगह हमारी बैटरी डली होती है। एक बैटरी तो ये जो बड्स होते हैं ना, इनके अंदर हमारी डली होती है। ये बड्स मैं एक बार निकाल दूं, ये जो बड्स होते हैं इनके अंदर हमारी बिल्कुल छोटी-छोटी बैटरी डली होती है और दूसरी बैटरी हमारे इस बॉक्स के अंदर डली होती है। तो यहाँ पे देखिए, जब हम इसे डाटा केबल से चार्ज करते हैं तो सबसे पहले इस बड्स की बैटरी चार्ज होती है और जब हम डाटा केबल को निकाल देते हैं तो इस बड्स को जब हम इसके अंदर डालते हैं तो यहाँ पे इसकी बैटरी हमारी चार्ज होती है। ये जो बड्स है इसकी बैटरी हमारी चार्ज होती है। तो यहाँ पे देखिए प्रॉब्लम कहाँ पे बनती है, ये आप देखो कि देखिए जो ये बड्स हैं जब हम इसे अंदर डालते हैं तो इसके अंदर देखिए दोनों साइड आपको दो दो पॉइंट देखने को मिल रहे होंगे। दो पॉइंट इसके अंदर हैं, दो पॉइंट इसके अंदर हैं। ये जो पॉइंट होते हैं फ्रेंड, ये हमारे प्लस माइनस के पॉइंट होते हैं और ये किसके साथ कनेक्ट होते हैं, ये हमारे इस बड्स के साथ में कनेक्ट होते हैं। इस बड्स को अगर मैं आपको ध्यान से दिखाऊं तो इसके अंदर देखिए यहाँ पे ये चीज़ आपको समझनी पड़ेगी। देखिए इस साइड में एक पॉइंट ये हो गया और एक पॉइंट ये हो गया, दो पॉइंट है ना ये, तो ये हमारे प्लस माइनस के पॉइंट होते हैं। इसी पे जब सप्लाई जाती है तो इसके बड्स के अंदर वाली बैटरी हमारी चार्ज होती है। तो यहाँ पे कई बार क्या होता है कि जब हम अपने बड्स को लंबे टाइम तक यूज करते रहते हैं तो इनके अंदर क्या होता है, कई बार इसके ऊपर कार्बन आ जाता है। तो इसलिए हमें क्या करना है, सबसे पहले इस टाइप का कोई भी आपको ब्लेड ले लेना है और उस ब्लेड की मदद से देखिए इस तरीके से आपको इसके ऊपर के कार्बन को ऐसे हल्का हल्का रगड़ के साफ कर देना है। कई बार मैंने देखा है कि इस वजह से भी यहाँ पे इसके जो बड्स हैं वो हमारे अच्छे तरीके से इसकी बैटरी चार्ज नहीं होती और ये हमारे बड्स काम नहीं करते। तो इस तरीके से आपको ब्लेड की मदद से अच्छे तरीके से इसके कार्बन को साफ कर लेना है। इसी तरीके से ये जो हमारा दूसरा बड्स है इसके अंदर भी देखिए सेम उसी तरीके से पॉइंट दे रखे हैं, तो इसको भी हम इसी तरीके से यहाँ पे साफ करेंगे इसके। उसके बाद देखिए फ्रेंड, ये जो हमारा बॉक्स है इसके अंदर भी जो दो पॉइंट हैं इसके अंदर भी कई बार कार्बन आ जाता है, तो इसे भी हमें साफ करना है। लेकिन इसे साफ करने के लिए हमें इस बॉक्स को खोलना पड़ेगा।
अब काफ़ी सारे लोग इस बॉक्स को खोलने में भी गलती कर देते हैं, क्योंकि इस बॉक्स को अगर हम ऐसे देखें पलट के तो कहीं पे भी हमें इसके अंदर कोई भी पेच वगैरह नज़र नहीं आ रहा कि कैसे इसे हम खोलेंगे। सबसे पहले इसे हमें ऊपर की तरफ उठा लेना है। उसके बाद देखिए फ्रेंड, यहाँ पे आपको जॉइंट नज़र आ रहा होगा इसके अंदर। तो हमें क्या करना है, इन जॉइंट पे कोई भी चीज़ नहीं डालनी। हमें क्या करना है, एक इस तरीके से सबसे पहले ओपनर लेना है और इस ओपनर को यहाँ पे ना फंसा के हमें साइड में फंसाना है, इस साइड में और इस साइड में। तो देखिए कुछ इस तरीके से हम ओपनर को अंदर की तरफ डालेंगे। ये देखिए मैंने कुछ इस तरीके से ओपनर को अंदर की तरफ फंसाया और इस तरीके से हम ऊपर की तरफ उठाएंगे। ये देखिए यहाँ पे बड़े आराम से ये चीज़ यहाँ से उठ गई है। इसी तरीके से हमें यहाँ पे भी सेम उसी तरीके से ओपनर को फंसाना है। ये देखिए यहाँ पे हमने फंसाया और बड़े आराम से यहाँ पे हमने इसे खोल लिया है। तो आप देख सकते हो कितना आसान है इसे खोलना, बस आपको तरीका पता होना चाहिए। ये है हमारी चार्जिंग पिन, ये इसकी चार्जिंग आईसी और छोटे-छोटे काफ़ी सारे कंपोनेंट्स लगे हुए हैं और ये है हमारी एक बैटरी, ठीक है। और इसके अलावा इसके अंदर कुछ भी नहीं है। एक बार इस टेप को मैं हटा के दिखाता हूँ और मुझे लग रहा है कि जो इसकी बैटरी है ना वो भी थोड़ी सी फूल गई है। ये देखिए जो इसकी बैटरी है वो भी यहाँ पे मुझे फूली हुई नज़र आ रही है। एक बार हम इसे बैटरी को बाहर निकाल लेते हैं ताकि मैं आपको सारी चीज़ें दिखा पाऊँ। देखिए मेरा मकसद रहता है आपको सारी चीज़ें दिखाना ताकि आप अच्छे से उस चीज़ को समझ पाओ। तो यहाँ पे देखिए इसकी जो बैटरी है वो भी फूली हुई है, थोड़ा सा मेरे को लग रहा है कि बैटरी फूल गई है। और ये जो वायर है ये हमारा यहाँ पे जुड़ी हुई है और यहाँ पे एक स्विच दिया हुआ है। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड वो जो पॉइंट हैं वो पॉइंट मैं आपको दिखा दूँ कहाँ पे लगा हुआ था। ये देखिए यहाँ पे लगा हुआ है पॉइंट, सॉरी ये यहाँ पे लगा हुआ है, इसे तो मैंने हाथ में ले रखा है। तो यहाँ से जो सप्लाई हमारे इस पॉइंट पे जा रही है, तो हमें क्या करना है, ये जो पेज है ना इसको एक बार खोलना है और इन दोनों पॉइंट को तभी हम साफ़ कर पाएंगे। तो ये देखिए फ्रेंड मेरे पास पेचकस है, इसकी मदद से सबसे पहले ये दोनों पेज को हम खोलेंगे। ये देखिए इस तरीके से हम दोनों पेज को यहाँ पे खोल रहे हैं ताकि इन पॉइंट को हम अच्छे से यहाँ पे साफ़ कर पाएँ। तो देखिए फ्रेंड ये जो दो पॉइंट हैं ये हमारे जाके वहाँ पे टच होते हैं। तो इसके साइड में देखिए हमारी पत्ती लगी हुई है, तो इन्हीं पॉइंट को हमें थोड़ा सा साफ़ करना है। कई बार जैसे कि आपने देखा होगा जो हमारी मोबाइल की बैटरी होती है उसके तीनों पॉइंट पे कार्बन आ जाता है और हम उसे साफ़ करते हैं तो बैटरी हमारी चार्ज होना शुरू हो जाती है। तो उसी तरीके से यहाँ पे भी वही चीज़ है, इनके ऊपर भी कई बार कार्बन आ जाता है, इसी की वजह से कई बार प्रॉब्लम बन जाती है। तो ये चीज़ हमें साफ़ कर लेना है। देखिए इस तरीके से हम इसे साफ़ कर रहे हैं, बस आपको ज़्यादा नहीं करना है इसके अंदर। अब उसके बाद हम यहाँ पे क्या करते हैं, एक बार मल्टीमीटर से चेक करते हैं। जैसे कि यहाँ पे कस्टमर ने बताया था कि इसे उन्होंने चार पाँच घंटे लगातार चार्ज करके भी देख लिया, उसके बावजूद भी यहाँ पे ये बड्स हमारे चार्ज नहीं हो रहे थे। तो हम देख लेते हैं कि भाई चार पाँच घंटे चार्ज करने के बाद ये बैटरी कुछ चार्ज होनी चाहिए। अगर ये चार्ज हो रही है तो समझ जाओ कि फिर यहाँ पे ये कार्बन की वजह से प्रॉब्लम हो रही थी और दोबारा हम फिट करेंगे तो शायद ये चल भी जाएगा। और अगर ये बैटरी चार्ज नहीं है तो समझ जाओ कि बैटरी हमारी ख़राब है, फिर हमें बैटरी को रिप्लेस करना पड़ेगा। तो चलिए देख लेते हैं ये चीज़ें भी। तो ये है फ्रेंड मेरा मल्टीमीटर, और मल्टीमीटर को हम यहाँ पे डीसी बीस वोल्टेज पे सेट करेंगे। ये मैंने सेट कर दिया है। अब चलिए यहाँ पे हम चेक कर लेते हैं। इसी तरीके से आपको भी चेक करना है। ये देखिए इस तरीके से हम चेक कर रहे हैं। तो देखिए फ्रेंड तीन चार घंटे जैसे कि कस्टमर ने बताया था, उन्होंने इसे चार्ज करा था, उसके बावजूद भी यहाँ पे इसकी जो बैटरी है वो चार्ज नहीं हुई है, क्योंकि ये बैटरी की शक्ल देख लो आप, कुछ इस तरीके से फूल गई है। तो बैटरी ख़राब होने की वजह से यहाँ पे ये प्रॉब्लम हमारी बन रही थी। तो यहाँ पे अब हमें क्या करना है, एक बार यहाँ पे बैटरी को रिप्लेस करने से पहले आपको इसके सर्किट को भी चेक करना है कि भाई बैटरी चार्जिंग के लिए सर्किट करंट बना रहा है कि नहीं बना रहा है, ये चीज़ भी हमें क्लियर करनी है। तो इसके लिए देखिए हम किसी भी एक वायर को हटा देंगे, यहाँ से किसी भी एक वायर को हमने हटा दिया है। आप जी बैटरी प्लस वाली वायर को हटाओ या माइनस वाली को। अब उसके बाद यहाँ से हम इसको पहले चार्ज लगाएंगे। ये यहाँ से हमने इसे चार्ज लगाया। अब उसके बाद हमें मल्टीमीटर से देखिए यहाँ पे दोनों पॉइंट पे हमें प्रोब को रखना है और देखते हैं कि यहाँ पे वोल्टेज आ रही है कि नहीं आ रही बैटरी चार्जिंग के लिए। तो यहाँ पे वोल्टेज बिल्कुल सही आ रही है। तो अब इससे ये चीज़ क्लियर होगी फ्रेंड कि इस बैटरी की वजह से ही हमारी प्रॉब्लम बन रही थी। और यहाँ पे अब हमें क्या करना पड़ेगा, इस बैटरी को रिप्लेस करना है। सीधा हमें इसे रिप्लेस करना है और कोई भी चारा नहीं है, क्योंकि बैटरी यहाँ पे फूल गई है। तो इसको हम अब निकाल देंगे। ये मैंने निकाल दिया। अब इसकी जगह पे फ्रेंड ये देखिए हम ये वाली बैटरी यहाँ पे डालेंगे। तो इस बैटरी को हम यहाँ पे निकाल लेते हैं। ये देखिए इस तरीके से बैटरी को हमने निकाल लिया है और इस बैटरी को हम यहाँ पे लगा देते हैं। तो चलिए मैं फटाफट यहाँ पे सोल्डिंग कर लेता हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड यहाँ पे मैंने इस बैटरी की वायर को भी जोड़ लिया है। अब उसके बाद देखिए फ्रेंड हमें इसे दोबारा से उसी तरीके से पैक करना है। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले हम इसे लगाएंगे। अब इसे देख लो कैसे लगाना है, ये चीज़ आपको अच्छे तरीके से समझ के लगानी है। ये जो दो होल दिखाई दे रहे हैं इसके अंदर हमारे पेच लगे हुए थे, तो इसको देखिए हम यहाँ पे इस तरीके fix करेंगे। ये वाला जो कट है ना, ये इसके बीच में ऐसे आना चाहिए। देखिए इस तरीके से जब बीचों बीच आ जाएगा तो ये अपने आप ही फिटिंग यहाँ पे हो जाएगी। यहाँ पे आपको धक्के से नहीं लगाना है, ये ध्यान रखना है। इस तरीके से आपको बीचों बीच देख के लगा देना है। तो ये यहाँ पे फिट हो गया है और ये यहाँ पे फिट हो गया है। अब उसके बाद इसके जो दोनों पेच है इसको हम यहाँ पे लगाएंगे। ये देखिए यहाँ पे हमें इसके पेज को टाइट करना है। इसे सही तरीके से फिट करना भी ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप इसे सही तरीके से फिट नहीं करोगे तो यहाँ पे काम हमारा नहीं बनने वाला है। ये चीज़ भी आपको समझ आनी चाहिए अच्छे तरीके से। तो यहाँ पे एक पेज हमने लगा लिया है और दूसरे पेज को हम यहाँ पे लगा रहे हैं। ये देखिए, इस दूसरे पेज को भी हमने यहाँ पे टाइट कर दिया है। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड, ये जो हमने बैटरी लगाई है ना, ये थोड़ी सी मेरे को चौड़ी लग रही है पुरानी बैटरी के मुकाबले। देखिए इसकी चौड़ाई कम है, इसकी ज़्यादा है। देख लेते हैं इसके अंदर आएगी कि नहीं आएगी। अगर नहीं आएगी तो फिर हमें दूसरी बैटरी मार्केट से लानी पड़ेगी। ये देखिए फ्रेंड, कुछ इस तरीके से बैटरी हमारी आ जाएगी, यहाँ पे आ जाएगी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो ये जो इसकी साइड वाली टेप है ना, इसको हम ऐसे लगा देते हैं एक बार। तो ये देखिए फ्रेंड, कुछ इस तरीके से हमारी बैटरी इसके अंदर फिट हो चुकी है। अब यहाँ पे हम इसे बाकी चीज़ों को बाद में फिट कर लेंगे। एक बार हम देख लेते हैं कि हमारी जो चार्जिंग है वो यहाँ पे स्टार्ट हुई कि नहीं हुई। तो इसको हम इसके अंदर डाल के देखते हैं। ये देखिए, ये शायद इसका है, इसके अंदर आ गया है। तो देखिए जैसे मैंने इसके अंदर डाला तो यहाँ पे चार्जिंग एलईडी जलने लगी है, इसका मतलब चार्जिंग स्टार्ट हो गई है। इसी तरीके से इसको हम डाल के देखते हैं। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड, इसकी भी एलईडी हमारी जल गई है, इसका मतलब भाई चार्जिंग दोनों की स्टार्ट हो चुकी है। तो इस तरीके से देखा फ्रेंड कि इस earbuds के अंदर एक बैटरी की प्रॉब्लम थी, बाकी कार्बन वगैरह की वजह से भी ऐसी प्रॉब्लम आ जाती है। तो आप इस तरीके से छोटी-छोटी चीज़ों को चेक कर लिया करो और यहाँ पे आपको प्रॉब्लम का भी पता चल जाएगा और फिर आप उसे repair भी कर पाओगे। तो चलिए फ्रेंड, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।